कुरोना वारस का नया वेरियंट ओमिक्रोन फिलहाल ब्रिटेन में अपने पैर पसार रहा है लेकिन यह भारत के लिए एक चिंता बढ़ाने वाली खबर हो सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में भी ओमिक्रोन से संक्मिर्ट मरीजों की संख्या बढ़ रही है और जिस तरह से लोग लापरवाही कर रहे हैं यह भारत के लिए घा तक साबित हो सकता है ब्रिटेन को लेकर वैग्यानिकों ने चेतावनी दी है कि अगर जरूरी प्रतिबंध नहीं लगाए गए तो आगामी जन्वरी में ब्रिटेन ओमिक्रोन की एक भयानक लहर का सामना करेगा वैग्यानिकों का कहना है कि वैरियंट से अप्रेल के आखिर तक मौत का आंकड़ा 25,000 से 75,000 तक जा सकता है जो इस बात पर निर्भर करेगा कि वैक्सीन कितनी असरदार साबित होती है हलाकि रिसर्च से जुड़े वैग्यानिकों ने कहा है कि स्तिथी को लेकर अभी भी अनिश्चिता बरकरार है इस रिसर्च से संबंध ना रखने वाले एक दूसरे वैग्यानिक ने कहा कि इस रिसर्च की सबसे बुरी स्तिथी की संभावना नहीं है रिसर्च करने वाले टीम ने सरकार को सलाह दी है कि कुछ भी निश्चित नहीं है रिसर्च में ये नहीं बताया गया है कि कोरोना वारस के ओमिक्रोन वेरियंट का भविश्य क्या होगा लेकिन यह कुछ संभावित परिणामों पर रोशनी डालता है यह रिसर्च लंदन स्कूल आफ हाईजीन एंड ट्रॉपिकल मेडिसीन में डिजीज मॉडलर्स के एक समुहने की है यह रिसर्च इस धारना पर आधारित है कि अगर आपको टीका लगाया गया है तो ओमिक्रोन कम गंभीर होगा यह मौजूदा प्लान बी उपायों को भी ध्यान में रखता है शोदगरताओं ने कहा कि बूस्टर डोज लेने से ओमिक्रोन के घातक प्रभाव को कम करने की संभावना है यह रिसर्च ऐसे समय पर सामने आई है जब बृटेन ने शनिवार को 54,073 नए मामलों की पुष्टी की है इसमें ओमिक्रोन के 633 मामले शामिल है हाला कि ओमिक्रोन मामलों की वास्तिविक संख्या बहुत अधिक होने का अनुमान है रिसर्च टीम में शामिल डॉक्टर निक डेविस ने कहा कि ओमिक्रोन बहुत तेजी से फैल रहा है और काफी चिंता जनक है उन्होंने बताया कि साल के आखिर तक ओमिक्रोन बृटेन में वाइरस का प्रमुख रूप बन कर सामने आ सकता है रिपोर्ट में कहा गया कि बृटेन में फिलहाल हर 4.2 दिन में संक्रमित लोगों की संख्याद दोगुनी हो रही है यह देश में उचिस्तर के टीका करन के बावजूद और वाइरस के मोल रूप की तुलना में तेजी से फैल रहा है जो तब फैला था जब किसी को भी वैक्सीन नहीं लगी थी डॉक्टर डेविस ने कहा कि हम जो देख रहे हैं उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि बृटेन में ओमिक्रोन की एक बड़ी लहर आ सकती है NBT Online की रिपोर्ट